तो क्वेश्चन is JEE main 2019 का क्वेश्चन है। 2019 के क्वेश्चन करना आपको अनिवार्य है, क्योंकि 2019 के अगर क्वेश्चन आपने कर लिए तो मतलब 50% जेईई मेन की तैयारी तो आपकी हो गई, क्योंकि 2019 में सभी इंपॉर्टेंट कंसेप्ट के ऊपर क्वेश्चन पूछे गए थे। अब जैसे यही क्वेश्चन देख लो, क्वेश्चन क्या है, which of the following combination has the dimension of electric resistance. यानी आपको एप्सिलॉन नॉट और म्यू नॉट दे रखा है, परमेबिलिटी और परमिटिविटी, आपको बताना है इसमें से कौन सा, किसका डायमेंशन रेजिस्टेंस के डायमेंशन के बराबर है। <clears throat> तो पहले तो हमें रेजिस्टेंस का डायमेंशन पता होना चाहिए। तो रेजिस्टेंस का डायमेंशन हम कैसे निकालते हैं, V is equal to I R से, तो R is equal to हो जाएगा V divide by I। ये होता है पोटेंशियल डिफरेंस। पोटेंशियल डिफरेंस का डायमेंशन हम कहाँ से निकालते हैं, W divide by Q से, तो ये हो जाएगा W divide by Q I। Work done का डायमेंशन मैंने रट रखा है आपको, M L square T minus two, और चार्ज का डायमेंशन हो जाएगा बेटा आपका ए टी, और करंट का डायमेंशन हो जाएगा आपका ए। यानी रेजिस्टेंस का डायमेंशन हो गया आपका एम एल स्क्वायर, टी का पावर ऊपर आया तो टी का पावर कितना हो जाएगा माइनस थ्री, और ए का पावर हो जाएगा नीचे टू, और ये ऊपर आया तो ए का पावर माइनस टू। ये हो जाएगा आपका रेजिस्टेंस का डायमेंशन। अब चार ऑप्शन चेक करते हैं। चार ऑप्शन चेक करने की कोई आवश्यकता नहीं है, एक ही ऑप्शन चेक करके काम बन जाएगा। कैसे, अगर मैंने इसका डायमेंशन निकाला, रेजिस्टेंस के डायमेंशन के बराबर आया तो वेल एंड गुड, यही आंसर है। नहीं आया तो उसको हम रूट करेंगे, तो अगर सही आया तो वेल एंड गुड, नहीं आया तो इसी को डायमेंशन को हम उल्टा कर देंगे, यानी जहां प्लस होगा वहां माइनस कर देंगे। वो भी नहीं आया तो फिर ये तो आना ही है, सिंपल सी बात है भैया, एक तो ऑप्शन सही होगा ना। तो पहले इसी को चेक करते हैं, सॉरी ये सही नहीं है, इसको चेक कर रहे हैं अपन, है ना। तो बेटा epsilon naught divide by mu naught, simple सी बात है बेटा, आपको एक चीज़ पता होना चाहिए कि that mu naught epsilon naught is equal to one by C square, ये हमें पता होना चाहिए। तो किसी भी एक को हम शिफ्ट कर देते हैं यहाँ पर, आ, इसको अब मैं क्या कर सकता हूँ, तो ये तो एप्सिलॉन नॉट है ही सही, म्यू नॉट को क्या लिख दूँ मैं, one by epsilon naught C square, तो one by epsilon naught C square यानी हो जाएगा epsilon naught square C square, simple as that, है ना। अब मुझे एप्सिलॉन नॉट और सी की डायमेंशन पता होना चाहिए, कोई घबराने वाली जरूरत नहीं, जरूरत नहीं है। एप्सिलॉन नॉट का डायमेंशन हम कहाँ से निकालते हैं, one by four pi epsilon naught Q square divide by R square. Four pi तो खत्म हो गया, इस एप्सिलॉन नॉट को यहाँ लेके आ जाइए, फोर्स को वहाँ लेके चले जाइए, तो ये हो जाएगा एप्सिलॉन नॉट और ये हो जाएगा फोर्स। यानी एप्सिलॉन नॉट किसके डायमेंशन के बराबर है, Q square divide by F F R square, उसका भी स्क्वायर है बेटा, तो ये क्यू का पावर फोर, एफ का स्क्वायर और आर का पावर फोर और सी का पावर टू। तो इसका डायमेंशन चार्ज का होता है ए टी, यानी ए का पावर फोर, टी का पावर फोर डिवाइडेड बाई, अच्छा सी स्क्वायर है तो एल टी माइनस वन का स्क्वायर यानी एल स्क्वायर टी का पावर माइनस टू, फोर्स का स्क्वायर यानी M L T minus two, इसका स्क्वायर है तो M square L square T का पावर माइनस फोर और आर का पावर फोर यानी एल का पावर फोर, ये सब अलग अलग डायमेंशन है भैया, ठीक है। चलो इसको सॉल्व करते हैं। तो एल का पावर टू से एल का पावर टू खत्म हो गया और तो कुछ जा नहीं रहा, तो इसको ऊपर लेके चलते हैं, तो ये हो जाएगा एम का पावर माइनस टू, एल का पावर माइनस फोर, एल एक ही है ना, टी का पावर माइनस फोर ऊपर गया तो टी का पावर प्लस फोर यानी टी का पावर एट, टी का पावर एट माइनस टी का पावर टू, तो ये हो जाएगा टी का पावर सिक्स, और ए का पावर फोर यहाँ अकेला ही है तो ये हो जाएगा ए का पावर फोर। क्या ये रेजिस्टेंस से मैच कर रहा है? नहीं कर रहा है। क्या इसका रूट मैच करेगा? नहीं करेगा ना भाई। माइनस टू का पावर वन बाई टू लगाऊंगा तो एम का पावर माइनस वन होगा, यहाँ तो एम का पावर प्लस वन है, यानी आपका ए भी करेक्ट नहीं है, बी भी करेक्ट नहीं है। अब इसी को उल्टा करते हैं, इसी को उल्टा करूंगा तो इस डायमेंशन का उल्टा कर दूं, यानी ये हो जाएगा एम का पावर टू, एल का पावर फोर, टी का पावर माइनस सिक्स और ए का पावर माइनस फोर। रेसिप्रोकल का मतलब यही होता है ना, इसका उल्टा करूंगा तो जहां प्लस है वहां माइनस, जहां माइनस है वहां प्लस। क्या ये रेजिस्टेंस से मैच कर रहा है? नहीं कर रहा है। तो अब इसका रूट करो, इसका रूट मतलब इसका पावर वन बाई टू, तो पावर वन बाई टू हटाएंगे तो यानी सभी पावर को डिवाइड बाई टू कर दें, तो two divide by two one, four divide by two two, minus six divide by two three, minus four divide by two minus two, तो ये खत्म हो जाएगा। तो क्या ये मैच कर रहा है? हाँ, तो ये वाला आपका करेक्ट आंसर है। ठीक है। So the question is, in the formula x is equal to five y z square, x and z have dimension of capacitance and magnetic field respectively. What are the dimension of y in SI unit? यानी आपको x is equal to five y z square दिया हुआ है, x capacitance है, z magnetic field है, y का डायमेंशन क्या होगा? तो बेटा जिसका डायमेंशन आपको निकालना है उसको एक साइड लेके आ जाते हैं, तो ये हो जाएगा आपका x divide by five z square. Five तो एक कांस्टेंट है, इसका कोई डायमेंशन नहीं होगा, यानी आपका x क्या है बेटा, आपका कैपेसिटेंस है तो इसको हम लिखते हैं C, और z आपका मैग्नेटिक फील्ड है तो इसको हम लिखते हैं बी स्क्वायर। अब आपको क्या करना है बेटा, जो हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, इनको आपको करना है फोर्स, वर्क और चार्ज तक तोड़ते रहना है। तो कैपेसिटेंस कहाँ से निकालते हैं अपन, Q is equal to C V से निकालते हैं, तो C is equal to हो जाएगा Q divide by V, और V होता है आपका W divide by Q। तो V अगर आपका W divide by Q है तो ये W और Q ऊपर चला जाएगा तो Q square divide by W हो जाएगा। ठीक है, रही बात मैग्नेटिक फील्ड की, तो F, F is equal to Q V B sine theta से आप इसको निकालते हैं। साइन थीटा का फिर से कोई डायमेंशन नहीं होता है, और V यहाँ पर वेलोसिटी है। कुछ बच्चे इसको V को पोटेंशियल मान के, यहाँ पर जो V होता है इसको पोटेंशियल मान के गलत कर देते हैं। तो B हो जाएगा बेटा आपका F divide by Q V, C की जगह लिखेंगे अपन Q square divide by W, ठीक है, और B square की जगह लिखेंगे अपन F square divide by Q V। बात समझ में आ गई? ये Q भी आपका चार्ज ही है तो यहाँ पर आप Q V लिख सकते हो। ठीक है, सॉरी उसका स्क्वायर है, तो ये क्यू स्क्वायर वी स्क्वायर लिखा जाएगा, ठीक है, हाँ गलती मत करना। तो ये हो जाएगा क्यू स्क्वायर, डब्ल्यू को मैं फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट लिख सकता हूँ, इंटू इसको मैं करूँगा तो बेटा ये उल्टा हो जाएगा, तो ये हो जाएगा Q square V square divide by F square. बात समझ में आ गई, ठीक है। तो भैया यहाँ तो सब कुछ मल्टीप्लाई ही हो रहा है, तो इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा क्यू का power four V square divide by F का पावर थ्री एस। अब इन सब की वैल्यू आप रख सकते हैं, जो भी इनका डायमेंशन होता है। चार्ज का डायमेंशन होता है बेटा आपका ए टी, तो उसका पावर फोर है तो ये हो जाएगा ए का पावर फोर, टी का पावर फोर। We होता है बेटा आपका वेलोसिटी, यानी एल टी माइनस वन, यानी इस एल स्क्वायर टी का power minus two divided by F three, यानी एम एल टी का पावर माइनस टू, इसका पावर थ्री, तो ये M cube L cube T का पावर कितना हो जाएगा माइनस सिक्स, और एस तो डिस्प्लेसमेंट है तो इसका डायमेंशन हो जाएगा एल के बराबर, ठीक है। ये एल स्क्वायर से ये कट गया, एक एल बचेगा नीचे, ठीक है, और कुछ जा रहा है नहीं जा रहा, तो एम का पावर थ्री ऊपर आया तो ये हो जाएगा एम का पावर माइनस थ्री, एल और एल, एल स्क्वायर है ऊपर गया तो एल का पावर माइनस टू हो जाएगा, टी का पावर माइनस सिक्स ऊपर गया तो टी का पावर प्लस सिक्स होगा, तो six plus four ten, ten minus two ये टी का पावर एट हो जाएगा, और ए का पावर फोर यहाँ पर एज it is रहने वाला है। तो ये इसका करेक्ट आंसर आएगा। तो देख लेते हैं बेटा अपना कौन से में मैच कर रहा है ये, एम पावर माइनस थ्री, एल का पावर माइनस टू, टी का पावर एट, ए का पावर फोर, ये ऑप्शन नंबर डी में मैच कर रहा है, ठीक है। So the question is, if speed v, acceleration a and force F are considered as fundamental units, the dimension of Young's modulus will be. तो बेटा आपको यंग्स मॉडुलस का फॉर्मूला पता करना है in terms of v, acceleration and force, ठीक है। इसको क्वेश्चन को हम ऐसे लिखेंगे। अब देखो अगर यहाँ पर ऑप्शन में कुछ इस तरह से है तो आप इस क्वेश्चन को चेक बाय ऑप्शन भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। मगर मान लीजिए चेक बाय ऑप्शन में यहाँ पर ऑप्शन इस तरह से नहीं आए, इसने पावर सीधा y is equal to A B C या फिर ए और बी की वैल्यू दे दी, सी की वैल्यू निकालना है, फिर तो आपको कन्वेंशनल मेथड ही लगाना पड़ेगा। तो अपन कन्वेंशनल मेथड से ही करेंगे, चेक बाय ऑप्शन आप कर सकते हैं, ठीक है, अपनी स्विच से। तो बेटा यंग्स मॉडुलस हो, बल्क मॉडुलस हो या शियर मॉडुलस हो, कोई सा भी मॉडुलस हो, इन सब का फॉर्मूला होता है स्ट्रेस डिवाइड बाई स्ट्रेन, ठीक है। या फिर आप समझ लें pressure, Young's modulus, bulk modulus, shear stress modulus, सबका डायमेंशन सेम ही होता है, है ना, ठीक है। तो यंग्स मॉडुलस का डायमेंशन आपका क्या होता है बेटा, स्ट्रेस डिवाइड बाई स्ट्रेन, ठीक है। और स्ट्रेस जो होता है बेटा वो प्रेशर ही होता है, सिंपल सी बात है। और स्ट्रेन तो बेटा आपका डायमेंशन लेस होता है, तो इसको कोई डायमेंशन नहीं होता। स्ट्रेन क्या होता है, जैसे मान लीजिए कोई वायर है, इसका लेंथ एल है, आपने इसको खींचा और इसकी लेंथ को बढ़ा के L plus delta L कर दिया। तो ये जो चेंज इन लेंथ है delta L divide by original length है, इसी को हम स्ट्रेन बोलते हैं। तो बेटा डेल्टा एल भी लेंथ है, एल भी लेंथ है, दोनों का unit कैंसिल आउट हो गया तो ये यूनिटलेस हो जाएगा। और कोई ऑब्जेक्ट कोई क्वांटिटी यूनिटलेस है तो वो डायमेंशन लेस भी होगी, यानी स्ट्रेन आपका कोई डायमेंशन कैरी नहीं करता है। यानी यंग्स मॉडुलस जो है आपका प्रेशर का डायमेंशन करेगा, तो प्रेशर क्या होता है, फोर्स डिवाइड बाई एरिया। तो फोर्स का डायमेंशन होता है बेटा आपका एम एल टी का पावर माइनस टू, और एरिया का डायमेंशन होता है एल स्क्वायर। एल से एल खत्म हुआ, तो ये आपको ध्यान रखना है बेटा एम एल का पावर माइनस वन, टी का पावर माइनस टू, ठीक है। फॉर्मूले याद रखना है, बाकी तो डायमेंशन आप एक मिनट में बना लेंगे। We speed है बेटा, तो स्पीड का dimension L T minus one होता है, इसका पावर क्या लगा देंगे आप, ए। ए आपका एक्सेलरेशन है, तो बेटा एक्सेलरेशन का डायमेंशन आपका एल टी का पावर माइनस टू होता है, इसका पावर बी हो जाएगा। ये एक्सेलरेशन कहाँ से याद हुआ आपको, F is equal to M A से। तो फोर्स का डायमेंशन आपने रट रखा है, उसमें अगर आप मास का टर्म हटा देंगे तो एक्सेलरेशन का डायमेंशन आ जाता है। तो ये हो जाता है बेटा आपका एम एल टी का पावर माइनस टू और इसका पावर कितना हो जाएगा, सी। तो बेटा इधर एम का पावर कितना हो गया आपका वन, एल का पावर हो गया माइनस वन, टी का पावर हो गया माइनस टू। अब मैं डायरेक्ट लिख रहा हूँ बेटा, यहाँ एम का पावर कुछ नहीं है, यहाँ भी एम का कोई टर्म नहीं है, यहाँ एम का पावर वन है और यहाँ उसका पावर सी है, तो बेटा ये एम का पावर टोटल सी हो जाएगा। यहाँ एल का पावर ए है, यहाँ एल का पावर बी है, यहाँ एल का पावर सी है। तो जब बेस सेम होता है तो पावर्स ऐड हो जाती है, तो ये A plus B plus C हो जाएगा, ठीक है। यहाँ टी का पावर माइनस ए है, यहाँ टी का पावर माइनस टू बी है, यहाँ टी का पावर माइनस टू सी है, तो ये हो जाएगा minus A minus two B minus two C. बात समझ में आ गई। अब मुझे सिर्फ कंपेयर करना है, तो यहाँ मास को मास के साथ कंपेयर करूंगा तो सी की वैल्यू कितनी आ गई बेटा, वन। अब पूरा सॉल्व नहीं करना है, पहले इसको कंपेयर कर लीजिए भाई, सी का वैल्यू वन कहाँ पर है, तो बेटा सी किसका पावर था, फोर्स का, यानी आपका ऑप्शन नंबर ए और ऑप्शन नंबर बी तो गलत हो गया, सिंपल सी बात है। अब सी की वैल्यू वन आ चुकी है, तो आपके पास यहाँ पर भी एक चीज लिखा हुआ है A plus B plus C, ये कितना हो जाएगा माइनस वन, और ये है आपका minus A minus two B minus two C, ये कितना है आपका माइनस टू। माइनस पूरा कॉमन ले लो भैया, तो ये पूरा आपका इस तरह से A plus two B plus two C is equal to two हो जाएगा, ठीक है। अब आप चाहें तो हाँ इसको घटा दो, इसमें से, इसमें से इसको घटा दीजिए, ये इक्वेशन नंबर वन हो गया, ये इसको इक्वेशन नंबर वन मान लीजिए, इसको इक्वेशन नंबर टू मान लीजिए, टू माइनस वन कीजिए तो ए में से ए खत्म हो गया, टू बी में से बी गया तो बी बचा, टू सी में से सी गया तो सी बचा।
और टू माइनस माइनस वन, तो बेटा ये थ्री होने वाला है, इस बात का ध्यान रखें, ठीक है। टू माइनस जोड़ नहीं रहे हम, घटा रहे हैं, तो ये माइनस और माइनस प्लस हो जाता है। सी की वैल्यू तो बेटा हमारे पास वन थी, तो b plus one is equal to three, यानी बी की वैल्यू हो जाएगी टू। बी किसका पावर था बेटा, एक्सेलरेशन का, तो एक्सेलरेशन का पावर टू कहाँ है, यहाँ पर है, तो बस यही आपका आंसर करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। आपको पूरा सॉल्व करने की जरूरत नहीं है, और इच्छा है तो सी की वैल्यू वन और बी की वैल्यू टू किसी भी इक्वेशन में रख दीजिए, यहीं रख दीजिए। तो ए बी की वैल्यू वन है, सॉरी बी की वैल्यू टू है और सी की वैल्यू वन है, देयर इज माइनस वन, तो ये ए इज इक्वल टू हो जाए A plus three is equal to minus one, तो ए इज इक्वल टू हो जाएगा माइनस फोर। तो ए किसका था बेटा, वी का, तो वी का पावर माइनस फोर ही आया है, ठीक है। So the question is, if surface tension F, moment of inertia I and Planck's constant H were to be taken as fundamental units, the dimension formula for linear momentum would be. यानी आपको सिंपली लीनियर मोमेंटम को किसकी फॉर्म में लिखना है बेटा, आपको सरफेस टेंशन उसका power A, moment of inertia इसका पावर बी और प्लैंक्स कांस्टेंट इसका पावर सी, इस फॉर्म में लिखना है, ठीक है। चलिए तो पहले तो हम ये जान लेते हैं मोमेंटम क्या होता है बेटा आपका, मास इंटू वेलोसिटी, तो इसका डायमेंशन हो जाएगा एम एल टी का पावर माइनस वन। सरफेस टेंशन होता है आपका फोर्स पर यूनिट लेंथ, तो फोर्स का डायमेंशन बेटा आपने रट रखा होगा M L T minus two divide by L होगा, तो ये हो जाता है एम का पावर, सॉरी एम टी का पावर माइनस टू, उसका पावर कितना लगा देंगे बेटा अपन, ए। इनर्शिया होता है बेटा आपका, बेसिक फॉर्मूला इनर्शिया का होता है एम आर स्क्वायर, तो एम यहाँ पर मास होता है, आर यहाँ पर परपेंडिकुलर डिस्टेंस होती है, तो ये हो जाएगा एम एल स्क्वायर, इसका पावर कितना, बी। रिमेनिंग बचता है आपका प्लैंक्स कांस्टेंट, तो बेटा प्लैंक कांस्टेंट के लिए आप फॉर्मूला याद रखेंगे E is equal to H F, तो एच इज इक्वल टू हो जाएगा E divide by F, E यहाँ पर एनर्जी है तो ये हो जाता है एम एल स्क्वायर टी का पावर माइनस टू, और एफ यहाँ पर फ्रीक्वेंसी है जिसका पावर होता है टी का पावर माइनस वन, टी का पावर माइनस वन ऊपर गया तो टी का पावर प्लस वन हो जाएगा, यानी ये हो जाता है आपका एम एल स्क्वायर टी का पावर माइनस वन। तो यहाँ पर लिख देंगे हम एम एल स्क्वायर टी का पावर माइनस वन, इसका पावर कितना, सी, ठीक है। तो यहाँ पर हो जाएगा आपका एम का पावर वन, एल का पावर वन और टी का पावर माइनस वन। यहाँ एम का पावर कितना होगा भैया, सारे एम के पावर को एक साथ लिख दो, तो ये एम का पावर ए है यहाँ पर, यहाँ पर एम का पावर बी है, यहाँ एम का पावर सी है, ठीक है। इसको लिखने की जरूरत नहीं है। यहाँ एल का पावर कुछ नहीं है, यहाँ एल का पावर टू बी है और यहाँ एल का पावर टू सी है, यहाँ टी का पावर माइनस टू ए है, यहाँ टी का पावर माइनस सी है। आप जानते हैं भैया बेस सेम होता है तो पावर ऐड हो जाती है, वैसे ये स्टेप कोई लिखता नहीं है, मैंने लिख दिया आपको सिर्फ एक्सप्लेन करने के लिए। A plus B plus C हो जाएगा, एल का power two B plus two C हो जाएगा और टी का power minus two A minus C हो जाएगा। इसको मुझे कंपेयर करना है इसके साथ, M one L one T का पावर माइनस वन के साथ। तो बेटा जिसका पावर सेम है, बेस सेम है, उसका पावर भी सेम हो जाएगा। तो यहाँ पर A plus B plus C ये हो जाएगा आपका वन के बराबर, two B plus two C ये हो जाएगा आपका वन के बराबर, minus two A minus C, ये हो जाएगा आपका माइनस वन के बराबर। अब सिंपल एल्जेब्रा आपको सॉल्व करना है बेटा। अगर यहाँ से मैं टू कॉमन ले लूँ तो ये इक्वेशन आपका b plus C is equal to one by two बन जाएगा, और ये है a plus B plus C is equal to one. तो मैं अगर बी प्लस सी की वैल्यू यहाँ पुट कर दूँ तो मुझे ए की वैल्यू मिल जाएगी। तो इन दोनों इक्वेशन से मैं लिख सकता हूँ ए की जगह तो ए ही रहेगा, बी प्लस सी की जगह मैं वन बाई टू लिख देता हूँ इज इक्वल टू वन, तो ए की वैल्यू हो जाएगी बेटा one minus one by two, one by two. बात समझ में आ गई। अगर ए की वैल्यू वन बाई टू है तो बेटा यहाँ से सी की वैल्यू मिल जाएगी। माइनस कॉमन ले लो, माइनस अगर मैं कॉमन लेता हूँ तो ये हो जाएगा two A plus C is equal to minus one, minus से माइनस खत्म हुआ। अब रख दो ए की वैल्यू, तो two into one by two plus C is equal to one, ये टू से टू खत्म हुआ तो बचा वन, वन से वन भी खत्म हो जाएगा, तो सी की वैल्यू कितनी आ जाएगी बेटा जीरो। अब ए की वैल्यू सी की बी की वैल्यू निकालनी तो बेटा यहाँ बी की वैल्यू यहाँ रख दो, तो two B plus two C is equal to one है, अच्छा यहीं रख दो, तो सी की वैल्यू कितनी है जीरो, तो बी की वैल्यू कितनी हो जाएगी इस इक्वेशन से वन बाई टू। यानी आपका जो मोमेंटम का फॉर्मूला है वो हो जाएगा सरफेस टेंशन का power one by two, inertia का पावर वन बाई टू और एच का पावर जीरो, या फिर इसे आप सिंपली रूट एस आई भी लिख सकते हैं।
तो ये कौन से ऑप्शन में दिया हुआ है? एस का पावर वन बाई टू, आई का पावर वन बाई टू, एच का पावर जीरो, ऑप्शन नंबर ए में।
ठीक है। So the question is in SI units the dimension of root epsilon naught mu naught. तो बेटा इसकी डायमेंशन निकालना है आपको, तो आपको एक बेसिक फॉर्मूला पता होना चाहिए, mu naught epsilon naught is equal to one by C square होता है। ठीक है, तो यहाँ से अगर मैं एप्सिलॉन नॉट की वैल्यू रखना चाहता हूँ, सॉरी म्यू नॉट की रखते हैं क्योंकि मुझे एप्सिलॉन नॉट की वैल्यू इजीली पता चल जाएगा। So mu naught is equal to हो जाएगा one by epsilon naught C square. तो भैया इसमें पुट कर देते हैं यही, तो ये क्या बन जाएगा आपका, एप्सिलॉन नॉट तो है ही सही, म्यू नॉट हो जाएगा one divide by epsilon naught C square, यानी ये हो जाएगा epsilon naught square C square. तो ये वन का तो कोई मतलब है नहीं, इसका अगर मैं रूट करूँगा तो ये हो जाएगा एप्सिलॉन नॉट सी, इसमें कोई डाउट किसी को नहीं है। अब एप्सिलॉन नॉट का डायमेंशन हम कहाँ से निकालते हैं, तो ये हम निकालते हैं कूलम्ब्स लॉ से। वो होता है one by four pi epsilon naught Q square divide by R square. Four pi का कोई डायमेंशन नहीं होता है, एप्सिलॉन नॉट यहाँ आ जाएगा और एफ नीचे आ जाएगा, तो ये हो जाता है Q square divide by F R square. तो ये हो जाएगा Q square divide by F R square और ये सी है। सी बेटा स्पीड ऑफ लाइट है, यहाँ पर आपको पता है। चार्ज का होता है डायमेंशन बेटा ए टी, तो ये हो जाएगा A square T square. F का डायमेंशन होता है बेटा आपका M L T minus two, R का डायमेंशन होता है एल स्क्वायर और सी का डायमेंशन स्पीड का एल टी माइनस वन होता है। बेसिक बेसिक डायमेंशन है, आपको सारे याद रहते हैं। तो ये एक एल से एक एल खत्म हो गया, ठीक है, बाकी अब कर लेते हैं। एम का पावर वन है और कहीं नहीं है, ये ऊपर आके एम का पावर माइनस वन हो जाएगा। एल का पावर टू यही है, ये ऊपर आके एल का पावर माइनस टू हो जाएगा।
टी का पावर माइनस टू यहाँ है, ये टी का पावर माइनस टू ऊपर आएगा तो टी का पावर प्लस टू होगा, ये प्लस टू और plus two plus four, plus four minus one, ये हो जाएगा प्लस थ्री, ठीक है। और सब कुछ सॉल्व होता है, यहाँ ए का पावर टू ही है तो इसको हम ए का पावर टू लिख देंगे एज इट इज। तो m minus one, L minus two, T का पावर थ्री, ए का पावर टू, ठीक है। So the question is, let L, R, C and V represent inductance, resistance and capacitance and voltage respectively. The dimension of L divided by R C V. तो आपको L divided by R C V का डायमेंशन बताना है। तो मैं आपको बता चुका हूं बेटा ऑलरेडी, आपको क्या करना है, इन सबको potential, work, sorry work, force और चार्ज तक तोड़ना है। अब देखने वाली बात यह है कि एल आर सी इनके अंदर ही पोटेंशियल आता है। कैसे आता है बेटा? इंडक्टेंस के लिए आप क्या करते हैं, इंडक्टेंस का अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस क्या होता है आपका, L D I by D T. R होता है बेटा V is equal to I R, यहां से याद रखना था आपको, और C Q is equal to C V से आपको याद रखना था, ठीक है। तो पहले पोटेंशियल डालते हैं, क्या कुछ निकल जाता है। तो एल इज इक्वल टू क्या हो जाएगा आपका, V D T divide by D I, इसको ऐसा ही लिखो, इंटू are कितना हो जाएगा बेटा आपका, वी डिवाइड बाई आई, तो आई ऊपर चला गया, सिंपल सी बात है। सी कितना हो जाएगा, क्यू डिवाइड बाई वी, तो डिवाइड बाई वी है तो वी ऊपर चला गया और नीचे we already है। I hope ये आपको ए बाई बी करना आता होगा, अदरवाइज आप अपना टाइम वेस्ट करेंगे फिर ए बाई बी करके। तो ये बेटा डी आई हो या आई हो, इसका डायमेंशन सेम होता है। ये पोटेंशियल ये पोटेंशियल से कट गया, ये पोटेंशियल इस पोटेंशियल से कट गया, यहाँ बचता है डी टी, तो डी टी का डायमेंशन हो जाता है टी और चार्ज का डायमेंशन हो जाता है ए टी। तो ये टी से टी खत्म हुआ, तो ए से नीचे ऊपर आया तो क्या जाएगा आपका ए इनवर्स, या फिर हो सकता है आपको फाइनल आंसर करंट इनवर्स भी मिल जाए, ठीक है। So the question is, the force of interaction between two atoms is given by F is equal to alpha beta exponential minus x square divided by alpha kt, where x is the distance, k Boltzmann constant and T temperature. Alpha and beta are two constant, the dimension of beta are. Simple सी बात है, मगर कई बार बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, alpha and beta are two constant और कांस्टेंट आर डायमेंशन लेस, तो बीटा डायमेंशन लेस होना चाहिए। नहीं बेटा, ये अल्फा बीटा कांस्टेंट है, डायमेंशन लेस कांस्टेंट थोड़ी है। अरे कैपिटल जी देख लो, कैपिटल जी क्या है, डायमेंशनल कांस्टेंट है ना, कांस्टेंट होने के बाद भी डायमेंशन होता है उसमें। उसी प्रकार से अल्फा बीटा भी दिया गया है। अब समझिए बात को, मुझे अगर बीटा का डायमेंशन निकालना है तो पहले तो आपको तीन चीज़ें पता होना चाहिए कि बेटा आपका, अ, ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन, लॉगरिथम फंक्शन और एक्सपोनेंशियल फंक्शन, ये फंक्शन भी डायमेंशनलेस होता है, ये पूरा फंक्शन भी डायमेंशनलेस होता है, ये फंक्शन भी डायमेंशनलेस है, ये पूरा फंक्शन भी डायमेंशनलेस है, ये फंक्शन भी डायमेंशनलेस है और ये पूरा फंक्शन भी डायमेंशनलेस है। यानी यहाँ एक्सपोनेंशियल की जगह लॉगरिथम होता या साइन कॉस टेन कुछ भी लिखा होता छः के छः में से, तो भी ये क्वेश्चन का आंसर चेंज नहीं होता। सिंपल ये है। तो बेटा ये पूरा का पूरा जो पूरा का पूरा जो टर्म है ये क्या है आपका, डायमेंशनलेस, इसका कोई डायमेंशन नहीं है। यानी आपका जो सीन है पूरा F is equal to alpha beta पर है, और आपको बीटा का डायमेंशन निकालना है तो आपको डायमेंशन निकालना है एफ डिवाइड बाई अल्फा का। सिंपल सी बात है भैया, एफ का डायमेंशन तो मुझे पता है, अगर मुझे अल्फा का डायमेंशन पता चल जाए तो मेरा काम बन जाएगा। क्लियर है। अब अल्फा का डायमेंशन कहाँ से निकलेगा, सबसे बड़ी दिक्कत ये, तो कोई बड़ी दिक्कत है नहीं बेटा। मैंने बताया आपको कि ये टर्म भी डायमेंशन लेस है और ये पूरा टर्म भी डायमेंशन लेस है। तो बेटा ये टर्म है, इसके ऊपर भी कोई डायमेंशन है, नीचे वाले के टर्म का भी कोई डायमेंशन है, मगर ये दोनों मिला के डायमेंशन लेस कब होगा, जब ऊपर वाले का डायमेंशन नीचे वाले के डायमेंशन के बराबर हो जाए। भाई आपने टेंथ क्लास में mu is equal to C V पढ़ा होगा, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। सी भी आपका speed of light, speed of light है, वी भी आपका speed of light in medium है। दोनों मीटर पर सेकंड होते थे तो मीटर पर सेकंड से मीटर पर सेकंड खत्म खत्म हो जाता था, तभी तो ये डायमेंशन लेस आया। तो यहाँ पर कोई ऑब्जेक्ट ए बाई बी में लिखा हुआ है और ए बाई बी आपका डायमेंशन लेस है, इसका मतलब होता है बेटा कि ए का डायमेंशन बी के डायमेंशन के बराबर है। अब ऊपर वाले का डायमेंशन नीचे वाले के डायमेंशन के बराबर कर दो, माइनस को तो छोड़ ही दो, उसका तो कोई मैटर करता नहीं। X square is equal to alpha K T हो जाएगा। माइनस क्यों छोड़ा हमने, इसको माइनस वन मान लो, और माइनस वन एक इंटीजर है, इंटीजर का कोई डायमेंशन नहीं होता है। तो मुझे यहाँ से अल्फा का डायमेंशन मिल जाएगा ना, और मुझे अल्फा का डायमेंशन ही चाहिए, इस अल्फा के डायमेंशन को यहाँ पुट कर दूंगा, मेरा काम हो जाएगा। अब के बोल्ट्जमान कांस्टेंट है बेटा, बोल्ट्जमान कांस्टेंट को आपको याद रखना है हीट डिवाइड बाई टेम्परेचर। क्या होता है, हीट डिवाइड बाई टेम्परेचर, और ये भी टेम्परेचर है, तो टेम्परेचर से टेम्परेचर अगर मैं मल्टीप्लाई करूंगा तो खत्म हो गया, तो क्या बचा आपका, के टी का डायमेंशन क्या बचा, हीट के बराबर, और हीट का मतलब हीट एक प्रकार की एनर्जी है, यानी के टी का डायमेंशन आपका वर्क डन के बराबर हुआ। यानी मैं अल्फा का डायमेंशन क्या लिख सकता हूँ, that is equal to X square divide by work done को, चलो ठीक है आप पूरा डायमेंशन ही लिख लीजिए। एक्स स्क्वायर का डायमेंशन हो जाएगा एल स्क्वायर, और मैंने बताया बेटा हीट, हीट का डायमेंशन होता है M L square T minus two. बात समझ में आ गई, ठीक है। तो एल स्क्वायर से एल स्क्वायर खत्म हो गया, अल्फा का डायमेंशन हो जाएगा आपका एम का पावर माइनस वन, टी का पावर टू, ऊपर आ जाएगा ना ये, तो बस यहाँ रख दो, तो बीटा का डायमेंशन हो जाएगा, फोर्स का dimension M L T minus two, और ये हो जाएगा एम का पावर माइनस वन, टी का पावर टू। एम का पावर माइनस वन ऊपर गया तो एम का पावर प्लस वन हो जाएगा, तो ये हो गया एम का power two, L as it is रहने वाला है, टी का पावर टू ऊपर गया तो टी का पावर माइनस टू होगा, माइनस टू और माइनस टू, टी का पावर माइनस फोर, तो एम टू एल टी का power minus four, M two L T का power minus four option number B में है, ठीक है।
So the question is, the density of material in SI unit is 128 kg per meter cube in a certain unit in which the unit of length is 25 centimeter and the unit of mass is 50 gram. The numerical value of density of the material is. तो आपसे सिंपल क्वेश्चन ये कहा गया है कि एक सिस्टम ऐसा है जिसमें डेंसिटी का वैल्यू क्या है बेटा, उस सिस्टम में डेंसिटी है 128 केजी पर मीटर क्यूब, ठीक है। आपको ऐसा सिस्टम दिया हुआ है सेकंड सिस्टम जिसमें unit मास कितना दिया हुआ है 50 ग्राम, unit मास कितना दिया हुआ है 50 ग्राम और unit लेंथ कितना दिया हुआ है 25 सेंटीमीटर। तो इस सेकंड सिस्टम में इसकी न्यूमेरिकल वैल्यू क्या होगी? न्यूमेरिकल वैल्यू का मतलब क्या होता है, जो भी फिजिकल क्वांटिटी होती है किसी भी फिजिकल क्वांटिटी को हम न्यूमेरिकल वैल्यू इनटू unit की फॉर्म में डिनोट करते हैं। जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है साफ साफ, तो इसका फर्स्ट सिस्टम में न्यूमेरिकल वैल्यू कितना है 128 और unit कितना है केजी पर मीटर क्यूब। तो ठीक है, यहाँ पर आपका physical quantity N into U होता है। अब बात समझिए, ये फर्स्ट सिस्टम है, सेकंड सिस्टम है। फर्स्ट सिस्टम से सेकंड सिस्टम में जब मैं जाता हूँ तो मेरा न्यूमेरिकल वैल्यू चेंज होगा क्योंकि मेरा unit चेंज हो रहा है। बात समझ में आई? मगर मेरा फिजिकल क्वांटिटी चेंज नहीं होता है, फिजिकल क्वांटिटी और डेंसिटी रहेगा। तो मैं इसको N one U one is equal to N two U two के बराबर लिख सकता हूँ। अरे ऐसा समझ लो कि 5 मीटर इज इक्वल टू कितना हो जाएगा, 500 सेंटीमीटर हुआ ना। तो एन वन you one यही आपका एन टू और you to. जब unit चेंज होता है तो न्यूमेरिकल वैल्यू और unit भी चेंज हो जाती है। बात समझ में आ गई? तो आपको सेकंड सिस्टम में न्यूमेरिकल वैल्यू पता करना है, यानी N two is equal to हो जाएगा N one divide by U one divide by U two. अब मैंने आपसे यहाँ पर एक चीज़ बात कही, unit मास और unit लेंथ। यहाँ पर सेकंड सिस्टम में unit मास कितना है 50 ग्राम और यहाँ unit लेंथ कितना है 25 सेंटीमीटर। फर्स्ट सिस्टम में कितना है unit मास 1 किलो। कैसे हैं, इस 128 को मैं इस तरह से into one K G divide by one metre का क्यूब लिख सकता हूँ, लिख सकता। यानी फर्स्ट सिस्टम में unit मास कितना है 1 के जी और unit, unit लेंथ कितना है 1 मीटर। अब समझो बात को, जैसे आप 10th class में थे तो आपके ग्राफ के क्वेश्चन आते होंगे। अब ग्राफ के क्वेश्चन में मान लीजिए एक्स एक्सिस की लंबाई 50 सेंटीमीटर आ गई, तो आप 50 सेंटीमीटर की लेंथ तो नहीं खींचते थे ना। आप क्या करते थे, आप एक डब्बा जो होता था 1 सेंटीमीटर को 5 सेंटीमीटर या 10 सेंटीमीटर मान के 10, 20, 30, 40, 50, पाँच ही पाँच सेंटीमीटर के अंदर ही 50 सेंटीमीटर खींच देते थे। तो बस यही बात है, यहाँ पर जो unit मास है वो 50 ग्राम के बराबर है और यहाँ जो unit लेंथ है वो 25 सेंटीमीटर के बराबर है। तो भैया इससे आपका आंसर जो है क्लियर हो जाएगा, कोई ब-, बड़ी बात नहीं है। You one की जगह हम क्या लिखेंगे, उसका डायमेंशन लिखेंगे। Unit का मतलब डायमेंशन ही लिखते हैं, तो डेंसिटी का ही है भैया, तो डेंसिटी का केजी पर मीटर क्यूब सामने उसने दे रखा है unit, तो केजी का होता है M divide by L cube, यानी ये हो जाएगा आपका एम एल का पावर माइनस थ्री। डेंसिटी का डायमेंशन कितना हो जाएगा, एम एल का पावर माइनस थ्री।
तो एन टू एन वन क्या होगा, numerical value in first system, वो कितना दे रखा है आपको 128। यू वन हो गया बेटा आपका एम वन एल वन का पावर माइनस थ्री, और you to हो जाएगा आपका एम टू एल टू का पावर माइनस थ्री। एक और स्टेप बढ़ाऊंगा मैं जिसकी आपको कोई ज़रूरत नहीं है, ये हो जाएगा आपका M one divide by M two. अगर आप प्रैक्टिस बहुत ज़्यादा कर लेंगे तो ये सेकंड जो है सेकंड स्टेप इसको आप इजीली उड़ा सकते हैं। अब एक और बात ध्यान में रखो, L one divide by L two का पावर माइनस थ्री है, तो क्या मैं इसको L two divide by L one का पावर थ्री लिख सकता हूँ? सिंपल एल्जेब्रा है, माइनस हटाते हैं, ये टर्म जो है रिवर्स हो जाएगा, सिंपल सी बात है। अब इस चीज़ को हम पढ़ते पढ़ते इसकी वैल्यू रखेंगे, ये हो जाएगा 128, एम वन है मास इन फर्स्ट सिस्टम, तो मास इन फर्स्ट सिस्टम कितना है बेटा आपका वन के जी, और मास इन सेकेंड सिस्टम मतलब unit mass in second system और unit mass in first system, ये इनका असली मीनिंग होता है। तो unit mass in second system कितना है बेटा 50 ग्राम। Unit length in second system वो है 25 सेंटीमीटर, और unit length in first system वो है 1 मीटर, 1 मीटर, तो इसको 1 मीटर लिख देते हैं। इसका पावर कितना है बेटा 3 है, इसको मत भूल जाना बस। तो ये हो गया 128, 1 किलोग्राम में होता है 1000 ग्राम और ये होता है 50 ग्राम, 25 सेंटीमीटर और एक सेंटीमीटर में, एक मीटर में होता है 100 सेंटीमीटर, इसका भी पावर 3 है। ये ग्राम से ग्राम गया, ये सेंटीमीटर से सेंटीमीटर गया, 25 से 100 जाएगा बेटा 4 बार, और ये एक जीरो से एक जीरो खत्म, 5 से 100 जाएगा 20 बार, ठीक है। यहाँ पर इसको 4 से 20 मत काट देना बेटा, वहाँ पावर 3 है, उसको भी थोड़ा ध्यान में रखें। तो 128 इंटू ये 20 बचेगा यहाँ पर, ये वन बाई फोर का पावर 3 है तो इसको मैं 3 टाइम लिख देता हूँ। 4 का जाएगा बेटा 32 टाइम्स, ये 4 से जाएगा बेटा 8 टाइम्स, और ये 4 जाएगा 2 टाइम्स, तो बचा 2 इंटू ट्वेंटी, टू इंटू ट्वेंटी कितना हो जाता है बेटा आपका 40। तो 40 कहाँ दिया हुआ है ऑप्शन में, ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। So the question is expression for time in terms of G, H and C is proportional to. तो इस क्वेश्चन को आप चेक बाय ऑप्शन भी कर सकते हो और इसमें इजी है, देखो देखा G H G H G H तीन ऑप्शन में है, तो पहले तो जी एच का डायरेक्ट निकाल लो, उसके बाद फिर करते रहो, इन तीन को चेक कर लो, तीनों नहीं होंगे तो फिर डी सही होगा या फिर तीनों में से एक मिल जाएगा। मगर अपन तो कन्वेंशनल मेथड से बताएंगे, हमें टी बताना है जी एच सी की टर्म में, तो बेटा आपका ऑप्शन ये हो जाएगा टी इज इक्वल टू जी का पावर ए, एच का पावर बी एंड टी का पावर सी। बात समझ में आ गई। और इन तीनों का डायमेंशन भी निकाल लेते हैं बेटा। तो कैपिटल जी का डायमेंशन आप निकालते हैं F is equal to G M square divide by R square से, तो कैपिटल जी हो जाएगा आपका F R square divide by M square. तो कैपिटल जी का डायमेंशन हो जाता है आपका M L T minus two, R का हो जाएगा एल स्क्वायर, मास का हो जाएगा एम स्क्वायर।
ठीक है, तो ये एक एम से एक एम खत्म हो जाता है, तो ये हो जाएगा बेटा एम का पावर माइनस वन, एल का पावर थ्री और टी का पावर माइनस टू। ये हो गया कैपिटल जी का डायमेंशन। एच के लिए आपको पता करना है बेटा आपका E is equal to H F, यहाँ ई एनर्जी है, एच प्लांक कांस्टेंट है और एफ जो है आपका फ्रीक्वेंसी है। एनर्जी और वर्क डन का डायमेंशन बराबर होता है तो M L square T minus two हो जाएगा। फ्रीक्वेंसी का होता है टी का पावर माइनस वन। जैसे ही मैं इसको ऊपर लेके जाऊंगा ये हो जाएगा एम एल स्क्वायर, टी का पावर माइनस वन ऊपर गया तो टी का पावर प्लस वन, तो माइनस टू और प्लस वन हो जाएगा टी का पावर माइनस वन। सी तो बेटा स्पीड है तो सी का dimension L T minus one होता है। तो टी का डायमेंशन होता है बेटा आपका कैपिटल टी। जी का पावर ए हुआ, इसका मतलब हुआ एम का पावर माइनस वन, एल का पावर थ्री और टी का पावर माइनस टू। इसका पावर कितना लगा देंगे बेटा हम, ए। एच का पावर हो जाए, एच का हो जाएगा बेटा एम एल स्क्वायर, टी का पावर माइनस वन और इसका पावर हो जाएगा बी और जी एच सी है है ना, सी होता है एल टी माइनस वन और इसका भी पावर कितना हो जाएगा सी। इसको यहाँ से इरेज कर दें ताकि आपको ज़्यादा दिक्कत ना आए। तो बेटा आप बस कुछ नहीं करना, हमें तो पावर कैलकुलेट करनी है। तो जी ये एम का पावर हो जाएगा बेटा एम का power minus A plus B, तो ये हो जाएगा minus A plus B. L का पावर हो जाएगा three A plus two B plus C, three A plus two B plus C, और टी का पावर हो जाएगा minus two A minus B minus C, minus two A minus B minus C. Compare कर लो भैया, यहाँ पर टी का पावर वन है, इसका मतलब क्या हुआ, यहाँ मास का पावर जीरो है, लेंथ का पावर जीरो है और टी का पावर वन है, यानी एम का पावर जो माइनस ए प्लस बी है उसकी वैल्यू हो जाएगी जीरो, एल का power three A plus two B plus C जो है उसकी वैल्यू हो जाएगी जीरो, और minus two A minus B minus C ये हो जाएगा वन। बात समझ में आ गई? ठीक है, अब एल्जेब्रा है, बस एल्जेब्रा सॉल्व करना है, कोई बड़ी बात है नहीं। आप चाहें यहाँ से आप A minus A minus A plus B है ना, तो आप चाहें तो यहाँ पर ए की वैल्यू रख दे या फिर बी की वैल्यू निकाल लो, उसकी वैल्यू दोनों जगह रख दो तो ये ए और सी के अंदर आ जाएगा, बात खत्म हो जाएगी। अदरवाइज आप इन दोनों इक्वेशन को डायरेक्टली जोड़ दीजिए। इक्वेशन नंबर ये वन है, ये इक्वेशन नंबर टू है, ये इक्वेशन नंबर थ्री है। इन दोनों इक्वेशन को जब मैं जोड़ूंगा तो सी से सी खत्म हो जाएगा और ये इक्वेशन ए और बी में बचेगी, जो कि ये भी ए और बी में ही है। बस हो गया काम। इसको मैंने ऐड किया तो three A minus two A आपका ए बचेगा, टू बी माइनस बी आपका बी बचेगा, सी से सी खत्म हो गया और हमने इसको ऐड किया है भाई तो जीरो प्लस वन आपका वन ही होगा। तो ये इक्वेशन आ गई आपकी A plus B is equal to one और ये आ गई आपकी minus A Minus A plus B is equal to zero. इन दोनों को भी हम अगर जोड़ता हूँ तो ये हो जाएगा बी और B two B, two B is equal to one, तो बी की वैल्यू कितनी आ गई बेटा, वन बाई टू। बी किसका पावर है बेटा, एच, तो एच का पावर वन बाई टू कहाँ है, सभी जगह है बेटा, इसमें भी एच का पावर वन बाई टू है, इसमें भी एच का पावर वन बाई टू है, यहाँ एच का power minus one by two है अगर आप देख पा रहे हैं तो, समझ में आई बात, और इसमें भी एच का पावर वन बाई टू है, यानी ये तो आपका आंसर नहीं आएगा, तो तीन ऑप्शन में तो भैया गड़बड़ है। तो अपन सॉल्व करते हैं आगे। तो बी का पावर अगर वन बाई टू हो चुका है तो इस इक्वेशन से, इस इक्वेशन से बी की वैल्यू अगर वन बाई टू हुई है तो इसको उधर लेके जाओ, तो ये minus A plus one by two, तो इसको उधर लेके जाएंगे तो माइनस वन बाई टू हो जाएगा, यानी ए की वैल्यू कितनी आ जाएगी आपकी वन बाई टू। ए किसका पावर है बेटा, जी का, तो जी का भी रूट होना चाहिए, तो root G H root G H, यानी आपका ऑप्शन नंबर डी और ऑप्शन नंबर बी तो नहीं आएगा। सिंपल सी बात है भाई। अब सी कैलकुलेट कर लेते हैं, तो बेटा सी कहाँ से करें, किसी भी एक इक्वेशन में रख दो, इसमें रख दो या इसमें रख दो, इसमें रख देते हैं, तो थ्री इंटू ए यानी three into one by two plus two B, तो टू इंटू बी के वैल्यू कितना है वन बाई टू, और plus C is equal to zero, तो plus C is equal to zero, तो ये हो जाएगा थ्री बाई टू और ये खत्म, तो वन हुआ। थ्री बाई टू मैं अपना जनरल तरीका बताता हूँ, थ्री बाई टू मतलब डेढ़, डेढ़ और एक होता है ढाई, और ढाई को इधर लेके जाएंगे तो ये हो जाएगा माइनस ढाई यानी माइनस फाइव बाई टू, यानी सी का पावर कितना हो जाएगा माइनस फाइव बाई टू, तो सी का power minus five by two, तो ये नीचे आएगा ना भाई, यही आएगा ऑप्शन नंबर सी आएगा, देख लो। ए बी सी की वैल्यू रख दो इसमें, तो यहाँ पर रखते हैं हम, तो टी की वैल्यू कितनी आ जाएगी आपका, जी का power one by two, H का power one by two, C का power minus five by two. अब ध्यान से देखना, इसको हटा देते हैं अपन, क्या मैं इसको जी एच, सी का power five, minus five by two है, तो जी का power one by two, H का power one by two, C का पावर फाइव बाई टू लिखता हूँ, और one by two, one by two, one by two को मैं रूट लिखता हूँ, तो मैं इसको जी का power one by two, H का power one by two, C का पावर फाइव का पावर वन बाई टू लिख सकता हूँ। तो भैया वन बाई टू को हम रूट लिखते हैं, तो ये हो जाएगा जी एच और सी का पावर फाइव, यानी ये आ गया आपका टाइम का formula in terms of G H and C, जो कि ऑप्शन नंबर सी है। बात समझ में आ गई। आने वाले टाइम पे हो सकता है, और पूछा भी गया है, यहाँ टाइम की जगह हो सकता है मास दे दे, हो सकता है लेंथ दे दे, तो जब यहाँ मास दोगे तो यहाँ पर फिर एम का पावर वन आएगा, यानी only equation number one change होगी। अगर यहाँ लेंथ देता है तो ओनली इक्वेशन नंबर टू चेंज होगी। बात समझ में आ गई, ठीक है।